नमस्कार दोस्तों, पॉलिटिकल साइंस विथ आशीष में आपका स्वागत है। आइए आज हम सब एक नए वीडियो के माध्यम से बड़े ही इंटरेस्टिंग तरीके से एक नए दार्शनिक को पढ़ते हैं, एक नए विचारक को पढ़ते हैं। दोस्तों, आज हम सब मेडिवल टाइम्स में चलेंगे और मेडिवल टाइम्स के महान दार्शनिक को पढ़ेंगे एवं उसके महान कौन-कौन से देन है उसके बारे में पढ़ेंगे। दोस्तों, आपने सुना होगा किस प्रकार सुकरात विष का पान करके यानी पॉइजन पीकर अपने राज्य की रक्षा के लिए अपने प्राण की आहुति दे दी थी। ठीक उसी प्रकार मध्य युग में एक महान विचारक हुए थे जिसका नाम Cicero था। जी हाँ दोस्तों, Cicero. Cicero के संदर्भ में भी ऐसे ही है, उसके कुछ विरोधी उनके हाथ काट दिए थे और उन्हें प्राण त्यागना पड़ा था, सिर्फ किस लिए? अपने राज्य को बचाने के लिए, अपने राज्य को बचाने के लिए। दोस्तों, तो ठीक इसी प्रकार हम लोग आज Cicero के बारे में पढ़ेंगे। Cicero के अगर लाइफ introduction की बात करें दोस्तों, अगर उनके introduction की बात करें तो Cicero का जन्म 106 बीसी में हुआ था दोस्तों। अब क्या है, वो बचपन से ही वो जहां पे जन्मे थे यानी उनका जन्म रोम में हुआ था, वो एक मिडिल फैमिली में रहते थे, उन वो एक मिडिल फैमिली से बिलोंग करते थे दोस्तों। अब ये है कि आखिर क्या था कि उनके जीवन में इतना बड़ा बदलाव लाया। जिस तरह से हम लोग देखते हैं कि हॉब्स जब जन्म लिए थे तो वो कहते थे मेरी और भाई की जन्म एक साथ हुई है। ऐसा इसलिए वे कहते थे क्योंकि उस समय इंग्लैंड में गृह युद्ध छिड़ा हुआ था, चारों ओर रक्तपात हो रहा था। ठीक उसी प्रकार हमारे रोम में क्या हो रहे थे, ग्रेट टर्मोइल इन रोम, यानी कि रोम की जो शासन व्यवस्था थी, गणतंत्रीय शासन व्यवस्था थी, वो अपने पतन की ओर जा रही थी। अब क्या है कि पतन की ओर जा रही थी, इसी संदर्भ में वो आगे पढ़ाई करते हैं और अपने समय के एक महान वकील बनते हैं, एक सफल गद्य लेखक यानी पूरी किताब लिखते हैं वो अपने, और एक राजनीतिक बनते हैं, वो एक पॉलिटिशियन भी रहते हैं। कुछ समय बाद उन्हें क्या किया गया, वो गवर्नर ऑफ सिलिसिया भी, यानी सिलिसिया एक जगह का नाम है, वहां पे गवर्नर के तौर पे भी काम किए एवं ही become great advocate and work at consul. और कौंसिल एक पद हुआ करता था रोम में शासन व्यवस्था में, वहां पे भी वो चौंसठ बीसी में अपने आप अपना योगदान दिया। अब दोस्तों हम लोग ये समझते हैं कि आखिर उस समय कैसे गणतंत्रीय व्यवस्था समाप्ति की ओर थी। उस समय क्या था कि साम्राज्यवादी शासन वहां पे आने लगा था और यहाँ पर अरिस्टोक्रेसी यानी कि कुलीन तंत्रीय व्यवस्था जो जूलियस सीजर और Mark Antony के द्वारा वहां पर स्थापित किया जा रहा था, यानी कि इस समय वहां के शासन व्यवस्था का कोई नियम कानून नहीं था, वहां पे शासन व्यवस्था में नियम कानून का कोई खास महत्व नहीं था। ये जूलियस सीजर और Mark Antony अपने मनमाना तरीके से वहां पर शासन व्यवस्था कर रहे थे। तो इस संदर्भ में जब Cicero ने एक बहुत बड़ी विरोध की, जब Cicero ने विरोध की, वो विरोध, विरोध किस तरह से करते थे? वो विरोध डायरेक्ट जाकर नहीं करते थे, वो विरोध कैसे करते थे? अपने गद्य से, अपने भाषण से। तो इस समय क्या हुआ कि यहाँ पर ये दोनों जो शासक हुए थे पहले जूलियस सीजर और Mark Antony, इसमें जो सीजर है वो थोड़ा सहिष्णु था, थोड़ा टॉलरेट था। वो क्या करता है, वो Cicero को नहीं मारता है। लेकिन Mark Antony जो है वो थोड़ा कट्टर टाइप का था, कट्टर टाइप का था। जब एरिस्टोक्रेसी जैसे शासन पर Cicero अपना प्रभाव डालते हैं और वो बोलते हैं कि हमारे देश की शासन व्यवस्था जो है वो अवश्य ही कानून के मदद से चलनी चाहिए, तो ऐसा बोलने पर क्या किया जाता है, Mark Antony उसके हाथ काट देते हैं एवं उन्हें जान से मार देते हैं दोस्तों। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और ये समझते हैं कि और उनकी क्या योगदान थी। दोस्तों अगर हम उनकी किताबों की बात करें तो Cicero ने प्रमुख चार किताबें मुख्यतः लिखी थी, जिसमें से दो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक पहला है, उसका नाम है डी रिपब्लिका। जी हाँ दोस्तों, जो फर्स्ट है उसका नाम है डी रिपब्लिका। डी रिपब्लिका में क्या है, वो अपने आइडियल state की बात करते हैं। आइडियल state मतलब हम लोग Plato की आइडियल state से इसकी कल्पना नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग जानते हैं Plato की जो आइडियल state थी वो पूरी तरह आदर्श पर आधारित थी, दैट कांट बी प्रैग्मेटिक, वो कभी भी व्यवहार में नहीं लाई जा सकती थी। लेकिन Cicero के द्वारा जो डी रिपब्लिका में अपने आदर्श राज्य की कल्पना की गई वह पूरी तरह से मैक्सिमम या बोल सकते हैं बहुत ही व्यवहारिकता के निकट प्रतीत होती है, क्योंकि वो बताते हैं कि हमारे देश की शासन व्यवस्था वो नियम कानून से चलनी चाहिए। अब इसके साथ साथ उनकी जो दूसरी पुस्तक है वह है डी लेगिबस। डे लेगिबस में उन्होंने क्या किया, इसमें उन्होंने Plato की जिस तरह से एक पुस्तक थी लॉज, उसी की भांति अपने इस पुस्तक में उन्होंने लॉज के बारे में, थ्योरीज के बारे में, नेचुरल law, प्राकृतिक कानून, राज्य निर्मित कानून इत्यादि के बारे में विस्तृत चर्चा की। तो इस संदर्भ में आगे हम लोग ये दोनों टॉपिक में विशेष पढ़ेंगे। अब इसके साथ साथ दो और पुस्तक थी, एक का नाम डी ऑफिसिस और दूसरा का नाम लॉज था दोस्तों। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि उनकी और कौन-कौन सी प्रसिद्ध देन थी। दोस्तों अगर हम लोग बात करें पॉलिटिकल आइडियाज ऑफ Cicero में state की बात, यानी कि Cicero के अनुसार राज्य कैसा था। दोस्तों राज्य के संदर्भ में हम लोगों को पता है कि इसके संदर्भ में बहुत सारे विचारक बहुत सारे अपने अपने विचार दिए हैं। जैसे कि हम लोग समझ सकते हैं जो अरस्तु है वो बताते हैं state is a natural organisation, यानी ये प्राकृतिक संस्था है। दोस्तों उसी संदर्भ में ये जो है Cicero वो बताते हैं कि state नेचुरल नहीं है, ये अपने आप नहीं आई है, बल्कि हमारे जो लोग हैं वो एक सोसाइटी में रहना पसंद करते हैं, वो एक सोशल एनिमल है। कहने का मतलब कि the origin of state depends upon the social nature of human being. मतलब हमारे जो state है वो इसलिए है क्योंकि यहाँ के लोग एक दूसरे के साथ एकजुट होकर रहना चाहते हैं, ताकि वे सब एक दूसरे की सहायता कर सके और एक दूसरे से समर्पित होकर एक बड़े समाज का निर्माण करे। यानी कि वो बताते हैं कि जो ओरिजिन ऑफ state है वो नेचुरल नहीं है, बल्कि ये सोशल कॉन्ट्रैक्ट पे आधारित है, ये सामाजिक समझौता पे आधारित है। अब क्या बताते हैं, ये बताते हैं the state as a wealth of people. ये बताते हैं कि राज्य जो है वो व्यक्ति की ही संपत्ति है। इसी को वो अपने भाषा में बोलते हैं रेस पब्लिका is race पॉली। मतलब ये बताते हैं कि जो राज्य है वो व्यक्ति की ही संपत्ति है। इसके साथ साथ वो बताते हैं कि commonwealth as a property of people, मतलब उनका कथन है कि जो राज राष्ट्रमंडल है, राष्ट्रमंडल वो लोगों की संपत्ति है, वो लोगों की है। अब इसके साथ साथ अब हम लोग समझ सकते हैं कि Cicero है वो राज्य को क्या बताते हैं, राज्य को बताते हैं कि व्यक्ति की संपत्ति है एवं व्यक्ति के बिना राज्य अधूरा है, व्यक्ति के बिना राज्य का निर्माण नहीं किया जा सकता। अतः राज्य का जो उत्पत्ति है वो सामाजिक समझौते के आधार पे हुई है, जिसका बाद में पालन कौन करते हैं दोस्तों, आपको पता होगा, इसका बाद में हॉब्स, लॉक एवं रूसो जैसे विचारक सत्रहवीं एवं अठारहवीं सदी में करते हैं दोस्तों। तो अब हम लोग देखते हैं आगे, कॉमनवेल्थ इज द, वो क्या बताते हैं, commonwealth is the people affair, मतलब राष्ट्रमंडल जो है वो पीपल का अफेयर है, ये लोग आपस में समझौता है। People who comes together of a considerable number of man who are united by a common agreement. यहाँ पे जितने सारे लोग थे वो सारे कॉमन एग्रीमेंट, एक सामान्य समझौता करके एक दूसरे से एग्रीगेट हुए, एक दूसरे से मिले about law and rights, about law and rights and by desire to participate in mutual advantage. वो एक दूसरे के समीप क्यों आए, वो एक दूसरे से जुड़े क्यों? क्योंकि उनका मानना था हम अपने म्यूचुअल एडवांटेज, अपना जो, अ, लाभ है वो एक दूसरे से मिलकर ही अर्जित कर सकते हैं, वो एक दूसरे से दूर जाकर हम कभी अर्जित नहीं कर सकते। हम अलग-अलग जगहों पर एक दूसरे से हट कर रहकर अपने समाज के निर्माण नहीं कर सकते, हम अपनी भलाई, अपनी ज़रूरतों की वस्तु नहीं बना सकते, ऐसा Cicero का कहना था। इसके बाद हम लोग देखते हैं दोस्तों, सेबाइन एक प्रसिद्ध विचारक हैं, इनका क्या कहना है इन Cicero के बारे में। ये कहते हैं कि state and laws are the wealth of people living in the state. मतलब सेबाइन जो Cicero के बता-, बारे में बताते हैं, सबसे पहले बताते हैं state and laws are the wealth of people living in the state. जो state है और जो लॉज है वो व्यक्ति की ही संपत्ति है। अब साथ ही में वो बताते हैं state power lies in the people's power, मतलब राज्य की जो शक्ति है वो लोगों की शक्ति में वास करती है। उसके बाद बताते हैं state and its laws lies under the natural law. मतलब बताते हैं कि Cicero ये कहना चाहते हैं कि हमारे राज्य की जो अपनी नियम कानून होगी वो अवश्य ही प्राकृतिक कानून के नीचे होगी। मतलब सबसे ज़्यादा अगर हम प्रायोरिटी, सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस अगर देंगे तो हम नेचुरल law के देंगे, और नेचुरल law ही सबसे बेस्ट law है जो उसके बारे में हम लोग आगे पढ़ते हैं।
अब इसके साथ साथ और क्या बताते हैं, state always use, use its power for the welfare and justice of citizens. मतलब हमारे जो state है वो always and always and always हमारे शक्ति का जो यूज करेगा, अपनी शक्ति का जो यूज करेगा वो वेलफेयर फॉर द पीपल, मतलब लोगों के कल्याण के लिए करेगा, एंड जस्टिस ऑफ सिटीजन्स वो लोगों के न्याय के लिए करेगा। दोस्तों तो इसके बाद अब हम लोग आगे चलते हैं और देखते हैं कि उनका law के प्रति, उनका कानून का क्या विचार था। दोस्तों तो इस तरह देख सकते हैं कि उन्होंने अपनी एक प्रसिद्ध पुस्तक लिखी। कौन सी पुस्तक दोस्तों? उनकी पुस्तक थी डी लेगिबिस। डी लेगिबिस में वो क्या करते हैं, कानून की व्याख्या करते हैं। जैसा कि मैंने पहले अभी बताया कि वो कानून के संदर्भ में बताते हैं कि व्यक्ति जो राज्य में रहता है वो दो कानूनों से शासित होता है। कौन-कौन से कानून? एक राज्य निर्मित कानून और एक प्राकृतिक कानून। लेकिन वो बताते हैं कि ये दोनों में जो सर्वश्रेष्ठ है, जो मोस्ट प्राइवेट प्रायोरिटी है, वो नेचुरल law का है और राज्य कोई भी ऐसा कानून नहीं बना सकता जो प्राकृतिक कानून के परे हो, प्राकृतिक कानून या नेचुरल law को वायलेट करता हो। नेचुरल law कहने का मतलब क्या है दोस्तों? वो सारे नियम कानून जो मुझे बाय बर्थ बाय नेचर मिले हैं, जैसे मुझे खाने का अधिकार, मुझे सांस लेने का अधिकार, मुझे चलने का अधिकार, मुझे बोलने का अधिकार, ये सारे अधिकार। अब क्या है इसके बारे में डिटेल से पढ़ते हैं। He was a great advocate of his time, explainer of law. चूंकि ये अब हम लोग आज के भाषा में देखें, अगर भारतीय संविधान को समझने की कोशिश करते हैं तो अगर हम किसी चीफ जस्टिस या किसी जस्टिस के द्वारा लिखे गए पुस्तक को पढ़ेंगे तो वो उसमें पूरी तरह से कानूनी व्याख्या करेगा, यानी वो कानून को सबसे प्रायोरिटी देगा, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण मानेगा। ठीक उसी प्रकार Cicero भी हैं, वो अपने समय में कानून को सबसे महत्वपूर्णता प्रदान करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट मानते हैं और इस तरह से वो ग्रेट एडवोकेट अपने समय के रहते हैं। अब क्या है, he supported rule of law. अब चूंकि वो खुद वकील थे तो कानून का समर्थन तो करेंगे ही, वो चाहेंगे कि राज्य का जितने व्यक्ति हों वो सारे व्यक्ति इक्वलिटी बिफोर law हो, वो सारा का सारा क्या हो, कानून के प्रति सब बराबर हो और जो राज्य में शासन होनी चाहिए वो अवश्य ही कानून का शासन होना चाहिए, किसी व्यक्ति विशेष का शासन नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं होनी चाहिए कि एरिस्टोक्रेसी जैसा, मोनार्की जैसा ये कह दें कि राजा का आदेश ही कानून है, ये पूरी तरह से गलत है। अब क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि he supported primacy of natural law over state law. वो बताते हैं कि जो हमारा नेचुरल law है वो हमेशा सबसे महत्वपूर्ण, सबसे ऊंचा, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा ताकतवर होगा, राज्य का कानून उसके नीचे आएगा। वो बताते हैं कि जो प्राकृतिक कानून है वो नॉन चेंजेबल है, मतलब उसको कोई बदल नहीं सकता है। ये बोलते हैं ये यूनिवर्सल है, मतलब ये सार्वभौमिक है, सार्वकालिक है, सार्वभौमिक मतलब ये चाहे आप यूनान में हो, चाहे भारत में हो, चाहे पाकिस्तान में हो, प्रकृति कानून सब जगह बराबर है एवं सर्वकालिक है। मतलब ये ऑल टाइम से सभी समय के लिए अच्छा हो, चाहे आप सुबह में हो, चाहे शाम, रात, एक साल पहले, पाँच साल पहले, कभी भी हो, ये हम हर समय के लिए एक जैसा होता है। अब क्या है, ये बताते हैं प्रैक्टिकल नॉट आइडियल, मतलब ये बताते हैं कि जो नेचुरल law है वो आइडियल नहीं है, वो पूरी तरह से प्रैक्टिकल है। प्रैक्टिकल मतलब उसे हम अपने दिनचर्या में ला सक लाते हैं। अब क्या है, फोर्थ बताते हैं universal purpose is the welfare of the people. अब ये नेचुरल law क्यों है, नेचुरल law का क्या मतलब है? नेचुरल law इसलिए है ताकि लोगों का कल्याण हो सके, लोगों की स्वतंत्रता मिल सके, लोगों को समानता मिल सके और वो खुलकर अपने व्यक्तित्व की विकास कर सके। तो अब दोस्तों हम लोग देखते हैं natural law are created, guided and explained by law that is quoted by Cicero. Cicero ये कहते हैं कि नेचुरल law जो है वो ईश्वर के द्वारा बनाया हुआ है, ईश्वर के द्वारा व्याख्या किया हुआ है और ईश्वर के द्वारा गाइडेड है। मतलब इसमें व्यक्ति कुछ नहीं कर सकता, चाह के भी इसको वायलेट नहीं कर सकता। अब क्या है, people must no be blindly bonded to follow the rule made by state if it violate the natural law. वो खुलकर ये बात करते हैं कि अगर राज्य निर्मित कानून कोई भी ऐसा कानून हो जो प्राकृतिक कानून को वायलेट करे, प्राकृतिक कानून को वायलेट करे, उससे लोग मानने के लिए बाध्य नहीं है, लोग खुलकर उस चीज़ का विरोध कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से हमने इस बारे में विशेष पढ़ा। हम लोगों ने ये देखा कि Cicero का जीवन काल कैसे बढ़ा, किस तरह से Mark Antony एवं जूलियस सीजर उसके विरोधी हुए, क्यों विरोधी हुए, Cicero की प्रमुख पुस्तक डी लेगिबिस, डी रिपब्लिका एवं साथ ही में इनका राज्य के प्रति विचार एवं साथ ही में इनका कानून के प्रति विचार, इस सभी चीज़ों को समझा। अगर आपको ये सारी बातें समझ में आई तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपने दोस्तों के साथ अवश्य शेयर करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।